Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study friend. MP varg 2 science का ये हमारा ब्रह्मांड का प्रैक्टिस सेट नंबर आठ है। पहले हमने ब्रह्मांड को अच्छे तरीके से कवर कर लिया है। जिसने सारी क्लासें नहीं देखी हैं तो पहले आप सारी क्लासें देख लें, प्लेलिस्ट बनी हुई है। उसके बाद आप ये प्रैक्टिस सेट लगाएंगे तो आप आसानी से इन क्वेश्चनों के आंसर दे पाएंगे और आपका रिवीजन भी यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि हम टॉपिक वाइज ही यहाँ पर क्वेश्चन लेते हैं। ठीक है, तो इससे पहले हमारे प्रैक्टिस सेट जो है सात हो चुके हैं, तो आप उनको भी लगाएँ और बताएं कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए। और यहाँ पर जो ऑप्शन होते हैं हम उनका संपूर्ण विश्लेषण आपको देते हैं, ताकि आपके यहाँ से यदि कोई क्वेश्चन बनता है तो आप आसानी से उनके आंसर दे पाएँ। तो आज फिर से हम क्या देखने वाले हैं कि आपके जो भारत के कुछ मिशन जो भेजे गए हैं, अब चाहे वो चंद्रमा पर भेजा गया हो या मंगल पर, और इसके अलावा विश्व का भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो सारे क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमारी ब्रह्मांड की सारी क्लासें हो चुकी हैं, तो आप उन्हें जा कर के देख लें और वहाँ जो कुछ भी छूट गया था तो उनको हम यहाँ क्वेश्चनों के माध्यम से कवर करते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर पचासी से स्टार्ट है। आपके क्वेश्चन नंबर चौरासी तक प्रैक्टिस सेट सात हो चुके हैं, तो आप उनको भी देख सकते हैं। और ये प्रैक्टिस सेट आपको बहुत ही हेल्प करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम पूरा एनालिसिस आपको देते हैं। तो क्वेश्चन है, चंद्रमा के लिए भारत का पहला मिशन कौन सा है? मतलब जो चंद्रमा है इस पर भारत ने पहला मिशन भेजा अपना, तो उसका नाम आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number A, Chandrayaan first. ठीक है, ये भारत का पहला चंद्र मिशन है। तो ये भी पूछ सकते हैं कि भारत का पहला चंद्र मिशन कौन सा है, तो चंद्रयान फर्स्ट है। या फिर चंद्रमा के लिए भारत का पहला मिशन कौन सा है, तो चंद्रयान फर्स्ट है। आपको क्वेश्चन थोड़ा अच्छे से पढ़ना है, लैंग्वेज का ही खेल होता है। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं, पूछेगा आपसे कि जो चंद्रयान फर्स्ट है यह किस अंतरिक्ष केंद्र से भेजा गया, या फिर पूछ लेगा कि किस प्रक्षेपण वाहन या प्रक्षेपण यान के द्वारा भेजा गया और ये कब भेजा गया। ठीक है, और यह भारत का कौन सा मिशन है, विश्व में इसका स्थान क्या है। तो चंद्रयान फर्स्ट भारत का तो पहला है, लेकिन विश्व का अड़सठवां चंद्र अभियान है। ठीक है, अब यह कहाँ से भेजा गया, तो हमारा जो अंतरिक्ष केंद्र है श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ये कहाँ पर है आपके आंध्र प्रदेश पुलीकट झील के किनारे है। तो यहाँ से प्रक्षेपित किया गया। और कब किया गया, तो ये बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ को प्रक्षेपित किया गया था। तो डेट आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है, यह ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण वाहन। जैसे ही आपके दिमाग में ध्रुवीय आता है तो आप आसानी से जान जाएंगे कि ये पी एस एल वी के द्वारा भेजा गया होगा। और हमने ये सारे आपके प्रक्षेपण यान पढ़ लिए हैं। पी एस एल वी का फुल फॉर्म क्या होता है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है।
तो इसके द्वारा तो भेजा गया, लेकिन इसकी भी संख्या अलग अलग होती है। तो इसको पी एस एल वी इलेवन के जरिए भेजा गया था, किसको, चंद्रयान फर्स्ट को। अब जो पी एस एल वी से उपग्रह लॉन्च किए जाते हैं तो आपको पृथ्वी की कक्षाएं बता चुके हैं, तो किस कक्षा में स्थापित होते हैं, तो ये सूर्य तुल्यकाली कक्षा में स्थापित किए जाते हैं, ठीक है। लेकिन जो जी एस एल वी से आपके उपग्रह लॉन्च होते हैं वो भूकेंद्रीय कक्षा में स्थापित किए जाते हैं, और जो आपके एस एल वी के द्वारा लॉन्च होते हैं उपग्रह वो किसमें, तो पृथ्वी की निम्न भूकक्षा में स्थापित किए जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपसे इसकी ऊंचाई पूछ सकता है, तो सबसे ज़्यादा जो बड़े आकार के उपग्रह लॉन्च करता है वो जी एस एल वी करता है, ठीक है। इसका भार जो होता है लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर तक ये सक्रिय हो सकते हैं उपग्रह। तो ये सारे क्वेश्चन हमने पहले के वीडियोस में डिस्कस कर लिए हैं। तो पहले आप पृथ्वी की कक्षाएँ पढ़ें, उसके बाद आप पृथ्वी सॉरी जो आपकी पृथ्वी की कक्षाएं पढ़ने के बाद आपको पढ़ना चाहिए ये आपके प्रक्षेपण यान पी एस एल वी क्या होता है, इसका आकार कितना होता है, जी एस एल वी कितना होता है, कितने चरणों का होता है, किसमें क्रायोजेनिक, ये सारे क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो जैसे ही आपको ध्रुवीय वाहन दिखता है आप आसानी से आंसर लगा देंगे कि ये पी एस एल वी के द्वारा भेजा गया होगा। अब यदि ऑप्शन में इसी तरीके से मिल जाता है, दूसरा ऑप्शन कह दिया जी एस एल वी या फिर एस एल वी, तो आप आसानी से बता देंगे कि ये पी एस एल वी का जो है उसके द्वारा भेजा गया उपग्रह है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा के लिए भारत का पहला मिशन तो आपका चंद्रयान फर्स्ट हो गया। यदि पूछ ले कि दूसरा मिशन कौन सा है, तो जो दूसरा मिशन है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चंद्रयान सेकंड। अब इसका भी सारा कुछ देखते हैं कि जो चंद्रयान सेकंड है कब लॉन्च किया गया, कहाँ से किया गया, किस प्रक्षेपण यान से किया गया, ठीक है। तो यह 22 जुलाई 2019 को, ये करंट मान के चलेंगे आप, तो आपको डेट याद रखनी है, ये 2019 को वही केंद्र रहेगा आपका, मतलब भारत में जितने भी उपग्रह लॉन्च होते हैं वो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ही होते हैं। तो यह भूतुल्यकाली उपग्रह, भूतुल्यकाली नाम से ही स्पष्ट है, भूतुल्यकाली कक्षा में मतलब किस यान से उपग्रह भेजे जाते हैं, तो ये बड़े आकार के होते हैं। तो ये जी एस एल वी मतलब जियो सिंक्रोनस और आपका लॉन्च व्हीकल होता है, थर्ड के द्वारा यह सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। तो ये किस कक्षा में जी एस एल वी के द्वारा भेजा गया, तो भूतुल्यकाली में स्थापित होगा, ठीक है। अब जो चंद्रयान सेकंड है, ये पिछली बार आपका वर्ग तीन में क्वेश्चन पूछा गया था अभी कि चंद्रयान सेकंड जो है इसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन थी, तो दो आपकी महिलाएं थी, एक तो थी रितु करिधल। कौन थी? रितु करिधल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको सारी चीज़ें याद रखनी है। रितु करिधल और एक थी आपकी बनीता, एम बनीता करके थी, ठीक है। तो ये आपके चंद्रयान सेकंड के समय में कौन रही, तो ये आपकी प्रोजेक्ट डायरेक्टर रही थी, ठीक है। अब आपको हमने इसरो के अध्यक्षों की सूची बताई हुई थी, तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि जब चंद्रयान सेकंड भेजा गया तो इसरो के अध्यक्ष कौन थे, चंद्रयान फर्स्ट के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे। तो आपको पहले डिटेल्ड वाले वीडियो देखने चाहिए, उसके बाद आप ये क्वेश्चन लगाएं, ठीक है। नेक्स्ट है मंगल के लिए भारत का, ये तो हो गए आपके किसके लिए, चंद्रमा के लिए। अब पूछा गया है जो आपका मंगल ग्रह है, तो मंगल ग्रह के लिए भारत का पहला मिशन कौन सा रहा, मतलब मंगल पर भेजा गया भारत का पहला मिशन कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है आपका मंगलयान। क्या है, मंगलयान। और इसका जो फुल फॉर्म पूछ लेते हैं एम ओ एम करके, तो इसका फुल फॉर्म होता है मॉर्स ऑर्बिटल मिशन, ठीक है। तो जो आपके मिशन होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, एक ऑर्बिटल होता है, ठीक है। तो ये हमने आपको डिटेल वाले वीडियो डाल रखे हैं, तो वहाँ जा कर के आप देख लें। अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि ये मंगलयान कब कहाँ से प्रक्षेपित किया गया। तो भारत का पहला मंगल मिशन कौन सा है, मंगलयान है, और यह पूर्ण रूप से भारत के वैज्ञानिकों के द्वारा तैयार किया गया है और इसे क्या नाम दिया उन्होंने, मंगलयान कह दिया, ठीक है। इसरो द्वारा मंगलयान नामक अपनी अंतरिक्ष परियोजना के अंतर्गत ये कब भेजा गया, तो 5 नवंबर 2013 को मंगल ग्रह की परिक्रमा करने हेतु यह उपग्रह, वही आपका जो भी आपके भारत से उपग्रह लॉन्च होते हैं वो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह, ध्रुवीय नाम सुनते ही आप आसानी से बता देंगे कि पी एस एल वी। अब इसका जो नंबर है वो अलग अलग होता है, ठीक है। जैसे पी एस एल वी के द्वारा तो भेजा गया, लेकिन सी ट्वेंटी फाइव के माध्यम से भेजा गया। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो मंगलयान है भारत का वो किस प्रक्षेपण यान से भेजा गया, तो P S L V C twenty five के द्वारा सफलतापूर्वक छोड़ा गया था, ठीक है। इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए आप प्ले लिस्ट में जा कर के सारे वीडियो देख लें। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय यात्री कौन है? तो अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय यात्री के बारे में पूछा गया है। महिला कहा होता तो कल्पना चावला हो जाती, लेकिन इसमें केवल इतना कहा है कि अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय यात्री कौन है, तो वो है आपके leader Rakesh Sharma. Option B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देख लेते हैं कब गए थे। तो जो लीडर राकेश शर्मा है, पहला तो याद रखना है कि ये भारतीय अंतरिक्ष यात्री हैं और प्रथम हैं, और यह 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय बने। और इनके साथ में दो अन्य सोवियत अंतरिक्ष यात्री भी गए थे। सोवियत मतलब रूस के दो अंतरिक्ष यात्री इनके साथ में गए थे, तो आप उनके कमेंट्स में हमें नाम जरूर बताएं, ठीक है। और एक किस यान से गए थे, तो सोयूज टू अंतरिक्ष यान से। जैसे हमारे यहाँ के P S L V, G S L V होते हैं, तो उसी तरीके से जो सोयूज टू अंतरिक्ष यान है यह कजाकिस्तान का है। और किस केंद्र से, जैसे हमारा सतीश धवन केंद्र है, ऐसा ही यहाँ का केंद्र है कजाकिस्तान का बैकाबूर कास्मोड्रोम। अंतरिक्ष में गए इससे, और यह 11 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को पृथ्वी पर वापस लौट आए थे। तो ये भी पूछ सकता है, तो याद रखेंगे आप इनके बारे में कि ये सोयूज टू से अंतरिक्ष गए थे।
यान से और किस केंद्र से? तो बेकाबूर कास्मोड्रोम, कहाँ का है? कजाकिस्तान का। और कब गए थे? तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी इनसे एक क्वेश्चन बन जाता है कि जब लीडर राकेश शर्मा अंतरिक्ष गए थे तो उस समय हमारी जो प्रधानमंत्री थी तत्काल में वो कौन थी? इंदिरा गांधी थी। तो जब ये वहाँ से वापस लौटे थे तो इंदिरा गांधी का एक क्वेश्चन था, इन्होंने इनसे पूछा था इंदिरा गांधी ने राकेश शर्मा से कि आपको अंतरिक्ष से भारत देखने में कैसा लगता है, तो इन्होंने आंसर दिया था कि सारे जहाँ से अच्छा। ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे आप। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में मानव भेजने वाला, ये क्वेश्चन बन जाता है कि जो भारत है वो अंतरिक्ष में मानव भेजने वाला कौन सा राष्ट्र है, तो वो चौदहवां है। किसको भेजा था चौदहवें नंबर पर? राकेश शर्मा को। और जो लीडर राकेश शर्मा है वो अंतरिक्ष में जाने वाले एक सौ उनतालीसवें अंतरिक्ष यात्री हैं, मतलब इनसे पहले एक सौ अड़तीस अंतरिक्ष में यात्रा कर चुके व्यक्ति थे और ये एक सौ उनतालीसवें नंबर के व्यक्ति रहे। ठीक है, तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट है, यहाँ केवल हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही लाते हैं जहाँ से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला, क्या? भारतीय मूल की प्रथम महिला, तो एक क्वेश्चन यहाँ पर ये बन जाता है कि अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला कौन है। ठीक है, तो अभी हम देखते हैं कि जो भारत की प्रथम महिला रही अंतरिक्ष जाने वाली वो कौन है, तो ये है कल्पना चावला। ऐसा क्यों कहा कि भारतीय मूल की? क्योंकि ये थी तो भारतीय मूल की, लेकिन ये अमेरिका में जाकर रहने लगी थी। ठीक है, तो इस कारण से इनको भारतीय मूल की प्रथम महिला कहते हैं, तो वो है कल्पना चावला। अब इनसे क्वेश्चन बनता है कि कल्पना चावला की मृत्यु कैसे हो गई थी, कब हुई थी, तो देख लेते हैं थोड़ा सा। कल्पना चावला एक भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री, मतलब ये अमेरिका से अंतरिक्ष गई थी, हमारे भारत से नहीं। ठीक है, थी कहाँ की? भारत की। इस कारण से इनको कहते हैं भारतीय मूल की अंतरिक्ष यात्री, प्रथम थी। ठीक है, और इनका जन्म पूछते हैं तो कुछ जो इम्पोर्टेंट पर्सन है उनके जन्म और मृत्यु आपको याद रखनी है, क्योंकि वर्ग दो में पिछली बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को कहाँ हुआ था? तो करनाल, पहले ये पंजाब में पड़ता था लेकिन वर्तमान हरियाणा में पड़ता है। ठीक है, इनकी मृत्यु तो एक फरवरी दो हज़ार तीन को इनकी मृत्यु हो जाती है। कैसे हो जाती है? तो पहली बार जब ये अंतरिक्ष गई थी तब तो ये सफलतापूर्वक वापस लौट आई थी, लेकिन जब दूसरी बार इन्होंने अंतरिक्ष की यात्रा करी तो इनका जो मिशन था, जो यान था अंतरिक्ष यान, वो था कोलंबिया। और आपसे पूछ सकते हैं कि अमेरिका का अंतरिक्ष यान कौन सा है, तो कोलंबिया है। ठीक है, स्पेस शटल, पहला स्पेस शटल इसे कहा जाता है। तो पूछेगा यदि आपसे कि अमेरिका का पहले स्पेस शटल का नाम क्या है, तो आपको बताना है कोलंबिया। ठीक है, तो ये कोलंबिया मिशन सॉरी यान से गई थी। तो इनका जो मिशन था वो क्या था? एस टी एस एक सौ सात। जब ये इससे वापस लौट रही थी, जब इसने वापस आकर वातावरण में प्रवेश किया और उसके कुछ देर बाद ही नष्ट हो गया था, तो जितने भी उस यान में यात्री थे उन सब की मृत्यु हो गई थी कल्पना चावला के साथ में। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है कि किस मिशन से इनकी मृत्यु हो जाती है। तो एस टी एस एक सौ सात कब होती है? दो हज़ार तीन में वापस लौटते समय। जन्म याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अंतरिक्ष यात्री के रूप में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अभी आपका जो सीटेट का एग्जाम्स हुआ उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक अंतरिक्ष यात्री के रूप में अंतरिक्ष में विश्व कीर्तिमान कितने दिनों का, एक सौ पंचानवे दिनों का रहने का विश्व रिकॉर्ड किसने स्थापित कर दिया है? तो वो है आपकी सुनीता विलियम्स। और इससे एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला कौन सी हैं? तो ये भी हैं तो भारत की, लेकिन ये भी अमेरिका में जाकर रहने लगी थी। इनका जन्म जो होता है उन्नीस सौ पैंसठ में होता है और इनके पिता जो हैं दीपक पांड्या थे, वो उन्नीस सौ चौंसठ में ही भारत से अमेरिका चले गए थे। तो इनका मतलब जो हैं तो ये कहाँ की, भारत की, लेकिन कहाँ चली गई, अमेरिका में, ठीक है, तो याद रखना। अब देखते हैं कि सुनीता विलियम्स अमेरिकी एजेंसी नासा के द्वारा एन ए एस ए जो अमेरिका की एजेंसी है, तो ये भी हम आपको बता चुके हैं कि किस देश की एजेंसी को क्या कहते हैं। जैसे हमारी स्पेस एजेंसी क्या है, तो जैसे हमारी इसरो है, उसी तरह से आपकी अमेरिका की एजेंसी क्या है, तो वो नासा है, नेशनल एयरोनॉटिक स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन करके है। तो इसके माध्यम से अंतरिक्ष जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला है सुनीता विलियम्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, इससे दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो रॉकेट मैन ऑफ इंडिया, मतलब राकेट पुरुष किसे कहा जाता है इंडिया का, और एक रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया। तो रॉकेट मैन ऑफ इंडिया पूछता है तो आसानी से आप आंसर दे देंगे, प्रोफेसर सतीश धवन को कहा जाता है, ठीक है। और इन्हें भारतीय राकेट विज्ञान का जनक वही है रॉकेट मैन ऑफ इंडिया। और इनका जो जन्म है वो श्रीनगर जम्मू कश्मीर में उन्नीस सौ बीस में हुआ था। और इन्होंने जो हमारे प्रक्षेपण यान है पी एस एल वी वगैरह, इनको बनाने में बहुत ही हेल्प करी थी, याद रखना। नेक्स्ट है रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया, तो मैन तो सतीश धवन है और वुमेन की बात करते हैं तो वो है आपकी रितु करिधल। कौन है? रितु करिधल। तो ये हमने अभी पढ़ा था, ये आपके चंद्रयान सेकंड के समय प्रोजेक्ट डायरेक्टर रहीं और यही जो है वुमेन ऑफ इंडिया कहलाती हैं रितु करिधल। अब देखते हैं कि ये हैं कहाँ की, तो रितु करिधल भारत के मंगल मिशन मंगलयान की उप संचालक भी रहीं। तो देखो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं यहाँ से कि जो मंगलयान की उप संचालक हैं वो कौन है, रितु करिधल हैं। और मंग जो चंद्रयान सेकंड है उसकी प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं, रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया हैं। फिर इनका जन्म जो है वो लखनऊ उत्तर प्रदेश में हुआ। यह एक एरोस्पेस इंजीनियर थी, चंद्रयान सेकंड के समय प्रोजेक्ट डायरेक्टर रहीं, ठीक है। नेक्स्ट है चांद पर कदम रखने वाली रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो चांद की बात की गई है, ठीक है। तो चांद पर कदम रखने वाले प्रथम यात्री कौन थे? तो वो थे आपके नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। तो देखते हैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग कौन थे, कहाँ के थे, किस यान से गए थे। तो चांद पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग 16 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को किस यान से गए? तो अपोलो 11, याद रखना। इसके बाद एडविन एल्ड्रिन, यहाँ पर एल्ड्रिन होगा, ठीक है। इनके साथ में दो व्यक्ति और गए थे, एक कॉलिंस करके थे और एक एडविन एल्ड्रिन थे। तो चंद्रमा की धरती पर उतरी। तो क्वेश्चन एक ये भी बनता है कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग के साथ जाने वाले दो अन्य व्यक्ति कौन थे?
अब इनका जो जन्म है वो हुआ था पाँच अगस्त 1930 को, एक मतलब कहाँ पर, तो ओहियो अमेरिका में। और ओहियो अमेरिका में ही आपकी जो है सुनीता विलियम्स भी वहीं रहती थी, ठीक है। इन्हें presidential medal of freedom, congressional space medal of honour से सम्मानित किया गया। तो ये कुछ अतिरिक्त फैक्ट हैं, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, तो सारी चीज़ें क्लियर रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष में पहला उपग्रह किसने भेजा? मतलब किस देश ने पहला अंतरिक्ष उपग्रह भेजा था? तो वो था आपका सोवियत संघ, रूस ने। और कौन सा भेजा था तो ये देख लेते हैं कि जो है स्पुतनिक फर्स्ट अंतरिक्ष यान से 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन में पहला कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी की कक्षा में स्थापित करने वाला देश कौन है आपका? पूर्व सोवियत संघ। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में जीवित कुत्ते नहीं, यहाँ पर कुतिया होगा, ठीक है, या कुत्ता भी कह देते हैं, तो ले जाने वाला पहला उपग्रह कौन सा था? तो वो आपका स्पुतनिक सेकंड हो जाएगा, ठीक है। इसके माध्यम से ये जो कुतिया थी लाइका नाम की, ये अंतरिक्ष में गई थी और 2002 में एक प्रक्षेपण किया गया और वहाँ पर निकला है, निकल करके आया है कि जो दो हज़ार मतलब जो आपकी लाइका गई थी उसकी मृत्यु हो गई थी। क्यों? क्योंकि उसको घुटन महसूस हो रही थी, वहाँ पर अधिक गर्मी थी और वापस आने के कुछ समय पहले, मतलब कुछ मिनट पहले ही, इसकी पाँच से छः मिनट पहले मृत्यु हो गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है, एक अब भेजा गया स्पुतनिक सेकंड, ये भी पूछ सकते हैं, तो तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो अंतरिक्ष में प्रथम व्यक्ति की बात करता है तो राइट आंसर हो जाएगा यूरी गॉगरिन। ये आपके कहाँ के थे? तो वही रूस के थे, ठीक है। यूरी गॉगरिन यह मानव द्वारा पहली अंतरिक्ष यात्रा थी। तो क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि मानव द्वारा पहली अंतरिक्ष यात्रा किसने करी? तो यूरी गॉगरिन ने। यह सोवियत संघ के थे। इन्होंने पृथ्वी का परिक्रमण 12 अप्रैल 1961 में वोस्टॉक फर्स्ट अंतरिक्ष यान, तो ये भी पूछ सकते हैं कि यूरी गागरिन किस अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष की यात्रा करी थी, तो वोस्टॉक फर्स्ट से। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो प्रथम व्यक्ति हो गए, यदि प्रथम महिला पूछ लें, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला, माने पूरे विश्व की बात की जा रही है, ठीक है, तो वो थी आपकी वेलेंटाइना टेरेस्कोवा, ठीक है। ये भी आपके रूस की थी, प्रथम अंतरिक्ष यात्री रही। कब गई थी? तो 4 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को ये वोस्टॉक सिक्स से अंतरिक्ष यान से गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रमा के लिए यात्रा करने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन सा रहा? तो चंद्रमा के लिए मतलब आपका अपोलो 11 से तो कौन गए थे आपके? अपोलो 11 से नील आर्मस्ट्रॉन्ग गए थे, लेकिन इससे पहले भी एक अंतरिक्ष यान भेजा गया था, तो वो था अपोलो 8। ये आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक सात बार अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो वो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जेरी रॉस। ये अमेरिका के थे, 2002 में इन्होंने अंतरिक्ष यात्रा करी। नेक्स्ट है, रॉकेट से अंतरिक्ष में पहला जानवर कौन भेजा गया था? तो ये तो अभी आपको बता दिया कि जो आपकी लाइका नामक कुतिया है वो स्पुतनिक सेकंड अंतरिक्ष यान से गई थी, लेकिन यहाँ रॉकेट की बात की गई है, क्या रॉकेट से अंतरिक्ष में जाने वाला जानवर, तो वो है आपका अल्बर्ट नाम का बंदर, ये भी याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है और आज का लास्ट क्वेश्चन, भारत की पहली महिला अंतरिक्ष वैज्ञानिक कौन थी? तो सविता रानी रोरेक कर, कहते हैं इनको, ठीक है, सविता रानी थी, ठीक है, ना कि ये ये तीनों लोग, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हुए आपके अंतरिक्ष से। अब नेक्स्ट सेशन रखेंगे हम प्रैक्टिस सेट में आपके जो परमाणु विद्युत ग्रह होते हैं या फिर आपका पहला परमाणु परीक्षण कहाँ हुआ, या इस तरीके से तारापुर आपका विद्युत ग्रह कहाँ पर स्थित है, और आपकी जो प्रौद्योगिकी के संबंध में अन्य क्वेश्चन जो बनते हैं वो सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा मापन जो है उसमें केवल हमारा द्रव्यमान आयतन का मापन रह गया है, तो वो भी हम एक क्लास के माध्यम से कर लेंगे और फिर हम मापन वाले टॉपिक के प्रैक्टिस सेट लगाएंगे ताकि आप मतलब अपने टॉपिक के साथ साथ प्रैक्टिस सेट के माध्यम से भी अच्छी तैयारी कर सकें। और फिर हमारा जो भी टॉपिक दिया गया है सिलेबस में उसको हम स्टार्ट करेंगे। और ये कुछ शुरुआत के जो टॉपिक हैं साइंस में, वो साइंस और मैथ दोनों के लिए कंपलसरी हैं, तो सभी के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आप अच्छी तैयारी करते रहिए। आपको क्लास कैसी लगी है कमेंट्स में बताइए। आपका यदि कोई क्वेश्चन रहता है तो वो भी आप कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। और यदि कोई छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है तो आप उसके लिए नेगेटिव कमेंट करने से अच्छा है कि सही क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू.